आम चुनावों से पहले देश का अंतरिम बजट पेश कर दिया गया है। इस बजट में रेलवे को लेकर बड़े ऐलान किए गए हैं। वित्त वर्ष 2024-25 के बजट में सरकार का फोकस वंदे भारत ट्रेनों पर रहा। चलिए एक एक कर आपको बताते हैं कैसे रेलवे को लेकर इस बजट में हुए ऐलान से आपका सफर सुरक्षित और सुगम होने वाला है। अंतरिम बजट में वित्त मंत्री ने कहा कि तीन प्रमुख आर्थिक रेल कॉरिडोर बनाए जाएंगे। इनमें पहला energy, mineral and cement corridor होगा, दूसरा पोर्ट कनेक्टिविटी कॉरिडोर और तीसरा अधिक यातायात वाला कॉरिडोर। कनेक्टिविटी को संभव बनाने के लिए प्रधानमंत्री गति शक्ति के अंतर्गत इन परियोजनाओं की पहचान की गई है। इनसे लॉजिस्टिक्स सिस्टम संबंधी कार्यकुशलता बढ़ेगी, लागत में भी कमी आएगी। इसके चलते ज्यादा यातायात वाले गलियारों में भीड़ कम होने से यात्री ट्रेनों के परिचालन में सुधार लाने में मदद मिलेगी और यात्री सुरक्षा एवं यात्रा की रफ्तार बढ़ेगी। डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर्स के साथ साथ इन तीन आर्थिक कॉरिडोर कार्यक्रमों से जीडीपी की विकास दर बढ़ेगी और लॉजिस्टिक्स सिस्टम संबंधी लागत में कमी आने की बात कही गई है।
Three major economic corrid- railway corridor programs will be implemented. These are energy, mineral and cement corridor. Number two, port connectivity corridors. And number three, high traffic density corridors. The projects have been identified under the PM Gati Shakti for enabling multimodal connectivity. They will improve logistics efficiency and reduce cost. The resultant decongestion of the high traffic corridors will also help in improving operations of passenger trains, resulting in safety and higher travel speed for passengers. Together with dedicated freight corridors, these three economic corridor programs will accelerate our GDP growth and reduce logistic costs.
एक अहम ऐलान में वित्त मंत्री ने कहा कि चालीस हजार सामान्य बोगियों को वंदे भारत के पैमानों के अनुरूप विकसित किया जाएगा ताकि यात्रियों की सुरक्षा और सहूलियत को बढ़ाया जा सके।
40,000 normal rail bogies will be converted to Vande Bharat standards to enhance safety, convenience, and comfort of passengers.
केंद्रीय वित्त मंत्री nirmalasitharaman ने पिछली बार रेलवे क्षेत्र के लिए कई अहम ऐलान किए थे। वित्त मंत्री ने बजट में रेलवे के लिए दो लाख चालीस हजार करोड़ के पूंजीगत परिव्यय की घोषणा की थी। ये वित्त वर्ष 2013-14 में किए गए परिव्यय का लगभग नौ गुना था। इस बजट में रेलवे को लेकर किए गए ऐलान पर आपकी क्या राय है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही।